हलो स्टुदेंट्स, मैसल कृष्णो अतार पांडे फ्रॉम एस्वेन इंट्री कॉलिज हम आपके समख्ष आज क्लास सेवेंट का इंग्लिज लिट्रेचर में लेसन नमबर थ्री जो की एक कोईम है कविता है इसके बारे में बताएंगे आप सभी ध्यान से देखें हम इसको पढ़ने के साथ साथ इसका मतलब भी आपको बताएंगे ताकि आपको समख्ष आ जाए कि जो लेसन माई विलेज नमका लेसन है अर्दाद मेरा गाउं उसके बारे माप जान पाएंगे ठीक से तो आप ध्यान से देखें इसके जो पैर है वो श्लेंडर आकार में हैं और बहुत ही पतले हैं दा कुकू सिंग स्मेरली कुकू कहते हैं कोयल को जो की बहुत ही मधुर प्रिय गीत गाती है on the mango trees आम के पेड़ो पर children play happily बच्चे बड़ी खुशी खुशी में खेलते हैं in the evening breeze शाम के वक्त ठंडी ठंडी हवा बैती है far from the noise दूर आवाज से काफी दूर चुकी गाओं में शोर श्राबा नहीं होता है तो वहाँ शान्ती रहती है and smoke of the city शहरों में धुआ आदी प्रोडुशन होता है जो गाओं में नहीं होता है इससे आप मुग्त रहते हैं my village stands green in this vicinity मेरा गाओं इस परिवेश में हरा भरा दिखाई देता है ये आपका poem number 3 थी जो खत्म हो गई है करता के पढ़ने के बाद कुछ बाते एक्सेसाइड यानि की अभ्याश सम्मंदिद होती है जिने आप देख सकते हैं इस तरह आप देखेंगे कि कुछ word meaning यादी रहती है जिने आप देख सकते हैं सिलंडर मींस लंबा पतला जो मने आपको पताया था पहले ही मेरली मींस आनंदित होकर ब्रीज कहते हैं हल्की बैटी हुई वायू और विसिनिटी कहते हैं प्रोस में रहने वाले लोग उसके बाद कुछ question answer भी इसमें दे जाते हैं how does the village look like गाओं कैसा दिखाई देता है अगर आप थोड़ा सा grammatically समझें तो इसका answer बहुत ही सहस तरीके से लिख सकते हैं यते how does the village look like गाओं लिख सकते हैं the village looks like a beautiful and sweet इसके बाद नेम दे टू बर्ट मेंचेंड इन दा कोयम कविता में आने वाली दो पक्षियों के नाम तो नाम आपने पढ़ें एक कुकू है और एक पिकॉख है कुकू मतलब कोयल, पिकॉख मतलब मोन ये दो पक्षि इस कविता में में मेंचेंड किये गए हैं तो आप आनसर आराम से लिख सकते हैं नेम और टू बर्ट मेंचेंड इन दा पोएम आर पिकॉख एन कुकू हो गया आनसर what do children do in the evening? शाम के वक्त बच्चे क्या करते हैं तो बच्चों का जो नेचर होता है खेलना लेकिन कविता के आधा के आपको आँसर देना है इस पोएम में बताया गया है children play and happily in the evening breeze अथा शाम की सीतल हवा में बच्चे खुशी-खुशी खेलते हैं इसी प्रकार आंसर लिखते हैं वक्त आप लिख सकते हैं the children play happily evening in the breeze what is the balance for from? अर्थाथ गाउं से या गाउं से क्या दूर है for from अर्थाथ गाउं से क्या दूर है तो हमने आपको बताया था आप लिख सकते हैं smoke, noise, far from the village अर्थाथ गाउं आप लिखेंगे noise और smoke ये दो चीदे ऐसी हैं जो गाउं से दूर हैं आंसर लिखते हैं वक्त आप लिख सकते हैं noise and smoke are far away from the village Is the village noisy and full of smoke? Why? क्या गाउं शोर यूग्ड और धूर यूग्ड होता है क्यों? तो आपको हमने बताया था कबज़ा में कि villages are free from noise and smoke गाउं जो है धूर शोर से मुग्ड होते हैं इस तरह आपने देखा जुको छोटा सा lesson है तो बहुती कम वक्त में इसका solution भी हो गया तो इस तरह के आप इस कविता को पढ़कर समझ सकते हैं मेरे इस वीडियो द्वारा वीडियो को आप जब चाहें जब देख सकते हैं आपके पास उपलब्द रहेगा यूट्यूब पर और जिसनी बाद चाहें उटीवा पढ़ें अगर आपको कोई confusion है तो मैं दोबारा पढ़ा देता हूँ और आशान हो जाएगा आपके लिए इस इस माई विलेज ये मेरा गाउं है बहुत ही सुन्दर और मधूर है यू सी या पी कॉग डैंकिंग आप ये देखते हैं कि मोर नाशते हैं अन इस थिन स्लेंडर फीट बहुत ही पतले और लंबे पहरों द्वारा दा कुकू सिंग स्मेरली कोयल बहुत ही मधूरता के साथ घीद गाती है अन दा मैंगो ट्रीज आम के पिर्णों पर चिडरेन प्ले हैपली बच्चे खुशी खुशी से खेल खेलते हैं इन दा इविनिंग ब्रीज शाम की ठंडी शीतल हवा में फार फ्रॉम दा नॉइस एन स्मोक अफ दे सिटी जो नॉइज अर्था शोर श्मोक अर्था धुआ जो शहरों में होता है उससे हमारा गाउं दूर है माई बिलेग स्टैंड्स ग्रीन इन दिस विशिनिटी मेरा गाउं का जो पोशी हिस्सा है वो बहुत ही हरा भरा है इस तरह से आपको हमने दुबारा बता दिया अब ये वीडियो के बार रिकॉर्ड रहेगा अब जब चाहेंगे इसको पढ़ सकते हैं देख सकते हैं ओके ठीक्यू